नमस्कार दोस्तों, मैं राज स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel TechnicaL RaJ पे। दोस्तों आज मैं लेकर आया हूं दो टॉपिक आपके लिए जो Kinemaster से रिलेटेड है और आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, जो जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है ताकि आप Kinemaster को ईजिली यूज़ कर सके और आपको कोई प्रॉब्लम्स ना आए। तो मैं आपको दो टॉपिक बताने वाला हूं जिसका प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मैं लेकर आया हूं। सबसे पहला प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन ये कि वीडियो में एक्सपोर्ट प्रॉब्लम, ठीक है, पहला वीडियो में एक्सपोर्ट प्रॉब्लम्स जो हमें अक्सर फेस करना पड़ता है। अगर हम वीडियो की क्वालिटी अगर हम सेट करके एक्सपोर्ट करते हैं वीडियो को तो बीच में हमारा एरर आ जाता है। ऐसे प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके मैं आया हूँ। दूसरा टॉपिक ये है कि kam mb में हमारे वीडियो का रेजोल्यूशन कैसे आए, ठीक है दोस्तों, आज ये दो सेटिंग बताने वाला हूं। दोस्तों ये दो सेटिंग अगर आप जान गए तो आप डीएसएलआर कैमरे से ज़्यादा बेहतर वीडियो की क्वालिटी को कर सकते हैं, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए चलते हैं Kinemaster पे, ठीक है दोस्तों। Kinemaster पे जाने के बाद सबसे पहले जो ये सेटिंग का ऑप्शन है, इस सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है दोस्तों। सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद
डिवाइस कैपेबिलिटी इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है। डिवाइस कैपेबिलिटी इंफॉर्मेशन पे क्लिक करने के बाद।
ये जो कोने में कोने में रन एनालिसिस now करके एक ऑप्शन आ रहा है, उनको क्लिक कर देना है आपको। क्लिक करने के बाद रन एनालिसिस now पे क्लिक करना है दोस्तों। ये करने के बाद आपके Kinemaster में जो भी सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम्स, जो भी एरर्स होंगे वो क्लियर हो जाएंगे दोस्तों। सबसे पहली बात, ये मेरी गारंटी है, अगर आपके प्रॉब्लम्स, आपके वीडियो में एक्सपोर्ट प्रॉब्लम्स आ रही है, आप इसको करके देखो, आपका हंड्रेड टू परसेंट वो प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन यहाँ से हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो मैंने एनालिसिस ऑलरेडी करके रखा था, तो मैं चलता हूँ वीडियो के दूसरे टॉपिक पे। जी दोस्तों, तो दूसरा टॉपिक हमारा था कि हम kam mb में अपने वीडियो की क्वालिटी को कैसे बेहतर कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो उसके लिए हम चलते हैं अपने बैक में और एक वीडियो करते हैं सेलेक्ट, ठीक है फ्रेंड। एक वीडियो सेलेक्ट करने के बाद, ठीक है फ्रेंड, एक वीडियो को हम कर लेते हैं सेलेक्ट, कोई सा भी वीडियो ले लेते हैं, ठीक है फ्रेंड। ये वीडियो लेने के बाद हम इसको करते हैं एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट करने के बाद ये जो आपके सामने ये सेटिंग खुल के आ रहा है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग है, जो आप अगर एक बार कर लेंगे तो आपकी वीडियो क्वालिटी बेहतर होगी ही होगी, आपकी वीडियो की रेजोल्यूशन भी बहुत ही ज़्यादा निखर के आएगी और ये वीडियो की क्वालिटी आप में बहुत ही अच्छी आने वाली है। तो चलिए सेटिंग की ओर चलते हैं दोस्तों। तो रेजोल्यूशन में आपको सबसे पहले फुल एच डी 1080p पे कर देना है वीडियो की क्वालिटी रेजोल्यूशन पे, ठीक है दोस्तों। अब फ्रेम रेट जो होने वाला है फ्रेंड, फ्रेम रेट 30 पे कर देना है आपको, बिल्कुल 30 पे ही करना है आपको फ्रेम रेट। फ्रेंड ये जो 30 पे करने के बाद ये जो रेजोल्यूशन की क्वालिटी है इसको आपको 10 पे कर देना है। 10 पे करने के बाद आपको करना है वीडियो को एक्सपोर्ट, ठीक है फ्रेंड। एक्सपोर्ट करने के बाद एक्सपोर्ट हो रहा है दोस्तों। एक्सपोर्ट होने के बाद मैं अभी आपको वीडियो की क्वालिटी दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको बिलीव हो जाए कि जो मैंने सेटिंग बताई है वो बिल्कुल वाकई में काम करती है। ठीक है फ्रेंड, तो अभी मैं दिखा रहा हूँ आपको वीडियो की क्वालिटी। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए वीडियो की क्वालिटी हम आपको दिखा देते हैं। ये देखिए वीडियो की क्वालिटी आपको वीडियो की क्वालिटी बहुत ही बेहतर मिल रही होगी फ्रेंड। आप देख सकते हैं वीडियो की क्वालिटी क्या है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे आने वाला नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।